नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Urmaliya maths academy में। आज के इस लेक्चर में हम क्लास टेंथ का चैप्टर फर्स्ट जो कि रियल नंबर है उसको पढ़ने जा रहे हैं। तो आइए हम रियल नंबर को देखते हैं। तो जैसा कि आपने क्लास नाइन्थ में चैप्टर फर्स्ट पढ़ा होगा नंबर सिस्टम, तो नंबर सिस्टम में आपने रियल नंबर के टाइप्स, रैशनल, इरेशनल, इन सब के बारे में आपने डीपली डिस्कस कर लिया होगा। तब भी जिसको रैशनल, इरेशनल या उसके डेसिमल एक्सपेंशन, इन सब बातों पर डाउट है तो आप क्लास नाइन्थ के जो कि चैप्टर फर्स्ट का पार्ट फर्स्ट इसमें इस चैनल पर अपलोड हो गया है, आप उसको देख सकते हैं। तो यहाँ पर हम सीधा अपने मेन टॉपिक से चलेंगे, हम रैशनल, इरेशनल इन सब के बारे में डीपली डिस्कस नहीं करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा आपको बता दे रहे हैं कि रैशनल क्या होता है और इरेशनल क्या होता है। तो रैशनल के बारे में जैसा कि आप जानते हैं, रैशनल नंबर वो नंबर होते हैं जिनको p अपॉन क्यू के फॉर्म में लिखा जा सकता है, where q is not equal to zero, और p and q कहाँ से बिलोंग करते हैं, इंटीजर से बिलोंग करते हैं। और इरेशनल नंबर क्या होते हैं, ऐसे नंबर, ऐसे नंबर जिनमें पी क्यू इंटीजर नहीं होते हैं। जैसा कि आप कह दो, जो हमने बताया था ना, जो रैशनल नहीं, जो रैशनल है वो रैशनल होंगे, और रियल नंबर में जो रैशनल नहीं है वो इरेशनल होंगे, जैसे रूट टू, रूट थ्री। तो इन सब की जो डेफिनेशन वगैरह है, अब आप सोच रहे होंगे रैशनल की डेफिनेशन क्यों नहीं बता रहे, तो इन सब की डेफिनेशन डीपली डिस्कशन आपका क्लास नाइन्थ में हो चुका है, तो आप वहां पर जाके विजिट कर सकते हैं। I think आपको पहले से क्लियर होगा। तो आइए हम इस चैप्टर के पहले और सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में डिस्कस करते हैं, जिसका नाम है Euclid Division Lemma. पहला टॉपिक इस चैप्टर का है Euclid Division Lemma. तो Euclid Division Lemma क्या होता है? तो एक मैथमेटिक्स, एक कंट्री है ग्रीक, ग्रीक कंट्री मतलब आपका ग्रीक मैथमेटिशियन थे, ग्रीक कंट्री के ग्रीक मैथमेटिशियन थे, ग्रीक कंपनी के आपके जो ग्रीस कंट्री के ग्रीक मैथमेटिशियन जिनका नाम था यूक्लिड, उनने डिवीजन करते समय दो इंटीजर का जब डिवीजन करते हैं तो उन पर बेस्ड एक आपने एक लेमा दिया था, एक प्रोसीजर दी थी, जिसको उनने क्या नाम दिया, Euclid Division Lemma. अब आपको सुनने में बड़ा बहुत डिफिकल्ट वर्ड लगता होगा कि क्या कोई नए नए टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं Euclid Division Lemma. तो हम बता दें कि आप सिक्स्थ फिफ्थ क्लास से इन सब कॉन्सेप्ट के बारे में जानते हैं, जब से आपने डिवाइड पढ़ना सीखा है तब से आप Euclid Division Lemma पढ़ रहे हैं। तो आइए देखते हैं ऐसा क्या है Euclid Division Lemma में। तो हमने पढ़ा है कि जब आप टू से फाइव में डिवाइड करते हैं तो टू टू ज़ा फोर और रिमाइंडर वन आता है। तो हमें हमें ऐसा सिखाया गया dividend equal to divisor into quotient plus remainder, ऐसा सिखाया गया है हमें।
बचपन से पढ़ते आ रहे हैं जब से मैथ का डिवाइड सीखा हमने। तो यही आपका Euclid Division Lemma है। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा सिंबल के फॉर्म में पढ़ेंगे, वहाँ पर हमने वैल्यू के फॉर्म में पढ़ा था, तो यहाँ पर थोड़ा सा आपको अलग लगेगा बस, और कुछ नहीं है। जैसे मान लो आपके कोई दो इंटीजर हैं ए और ए से आप, मतलब आपका कोई इंटीजर ए है, उसको आप किसी दूसरे इंटीजर बी से डिवाइड कर रहे हैं और उसका क्वोशेंट आ रहा है क्यू और रिमाइंडर आ रहा है आर। तो इस फॉर्मूले के बेस पे आप उसको क्या लिख सकते हैं, a is equal to B Q plus R, dividend is equal to divide quotient into divisor into quotient plus remainder. यहां तक तो बिल्कुल नॉर्मल लगा। अब आप ध्यान दीजिए, रिमाइंडर की वैल्यू कभी डिवाइजर के डिवाइजर से बड़ी नहीं हो सकती। हमेशा आप ध्यान दीजिएगा कि रिमाइंडर की वैल्यू कभी डिवाइजर से बड़ी होती नहीं है, वैसे भी आपने ध्यान दिया होगा। तो यहाँ पर हम एक कंडीशन लिखने जा रहे हैं कि रिमाइंडर जीरो से बड़ा और बी, यहाँ पर डिवाइजर क्या है, बी, बी से छोटा होगा हमेशा। रिमाइंडर की जीरो हो सकता है, जीरो, जीरो से बड़ा या जीरो के बराबर रिमाइंडर जीरो हो सकता है। जैसे मान लो यहाँ पे फोर होता तो टू टू द फोर, रिमाइंडर जीरो आ गया। यहाँ पर फाइव है, रिमाइंडर कितना आ जाएगा, वन। यहाँ पर सिक्स होता तो रिमाइंडर सीधा सीधा थ्री टाइम डिवाइड चला जाता, मतलब टू आ ही नहीं सकता। रिमाइंडर आपका हमेशा डिवाइजर से छोटा ही होगा, मतलब डिवाइजर के बराबर तक नहीं आ सकता। तो आप इस कॉन्सेप्ट को समझ गए होंगे कि रिमाइंडर हमेशा ग्रेटर इक्वल जीरो होता है बट लेस देन डिवाइजर। तो यही आपका Euclid Division Lemma का एकदम कॉन्सेप्ट है। अब आप सोचेंगे कि इसमें थ्योरी है, इसका स्टेटमेंट क्या है, तो इन सब का आपके आपकी बुक में लिखा हुआ है, तब भी हम इसको एक शॉर्टकट मैथ शॉर्टकट तरीके से बताते हैं। आप कैसे इसको याद करना है, let two integers a and b are exist such that, और फिर आपको इसको इस, यहां पर लिख देना है। और फिर q और r कैसे आएंगे, फिर अपन ऐसा लिख देंगे कि where q and r are also an integer. मतलब हमको किताबी लैंग्वेज में थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान नहीं देना इस टॉपिक में, आपको सिंपल इस बात पर ध्यान देना कि क्या हमें Euclid Division Lemma समझ में आया, बस। जिसको एकदम डेफिनेशन कॉपी चाहिए तो आप बुक से रीड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है हमें, है ना। तो यहाँ पर हमने क्या देखा, Euclid Division Lemma क्या है, एकदम डिवाइजर पर बेस्ड एक प्रोसीजर है, एक लॉ है, उसी को Euclid Division Lemma कहते हैं, है ना। और ये किसने दिया था, ग्रीक मैथमेटिशियन यूक्लिड ने, इसलिए उन्हीं के नाम पर यूक्लिड, डिवाइड पर लगता है तो डिवीजन, लेमा का मतलब होता है एल्गोरिथम, एक प्रोसीजर, तो इसलिए इसका पूरा नाम क्या रख दिया गया, Euclid Division Lemma. कोई बड़ी बात नहीं है, नाम देखने से बहुत डिफिकल्ट लग रहा था शुरुआत में, अब आप समझ गए होंगे कि आप Euclid Division Lemma कैसे, किसकी बात कर रहे हो Euclid Division Lemma में, है ना। तो आपको स्टेटमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, हर एक क्वेश्चन में अप्लाई होगा।
तो ये आपका Euclid Division Lemma हो गया। अब एक और कॉन्सेप्ट आपका आता है, आप ये बताइए कभी टू से आप फाइव में डिवाइड करोगे तो टू टू ज़ा फोर, तो आपका क्वोशेंट हमेशा क्यू, क्यू की वैल्यू टू और रिमाइंडर की वैल्यू वन आएगी। क्या कभी ऐसा हो सकता है कि आप टू से फाइव में डिवाइड करो तो क्वोशेंट आपका अदर देन टू आ जाए, मतलब टू के अलावा आ जाए या रिमाइंडर वन के अलावा आ जाए? तो ऐसा कभी नहीं हो सकता, आप कहोगे इम्पॉसिबल। तो आप इस बात को और याद रखना कि क्यू एंड आर ये दोनों कैसे होते हैं, यूनिक होते हैं ऑलवेज। लेकिन कब? आप किसी डेफिनेट इंटीजर से किसी दूसरे डेफिनेट इंटीजर में, यदि आप इंटीजर चेंज कर दोगे, आप थ्री का सेवन में कर दोगे या आप उसी फाइव में किसी और डिजिट से डिवाइड कर दोगे तो फिर नहीं होगा यही कॉन्सेप्ट। तो ये आपका Euclid Division Lemma का कॉन्सेप्ट खत्म हो गया। इसके बाद हम नेक्स्ट लेक्चर में Euclid Division Lemma पर बेस्ड क्वेश्चन, इसके एप्लीकेशन, कहाँ कहाँ पर इसको यूज किया जाता है, Euclid Division Lemma की हेल्प से आप एचसीएफ कैसे निकाल सकते हैं दो या दो से अधिक इंटीजर्स का, इन सब के बारे में डिस्कस करेंगे। आई थिंक आपको वीडियो समझ में आ गई हो। यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.